Hello and welcome back to my channel. आज मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी कैसे आप अपने इंडियन ड्रेस के साथ अपने ज्वेलरी और अपने bangles को mix n match कर सकती है। कि अपने जो ड्रेस पहना है उसके हिसाब से कैसे आप चूड़ियों और अपने इयररिंग्स को mix n match करो। पहनो, सूट पहनो, लहंगा पहनो, शरारा पहनो, गरारा पहनो, अनारकली पहनो या फिर गाउन पहनो, आप कोई भी इंडियन आउटफिट पहनो, उसके लिए मैं टोटल 5 से 6 टिप बताऊंगी जिसको आप फॉलो करके अगर ये आपकी प्रॉब्लम होती है कि आपको समझ में नहीं आता है कि मैंने ड्रेस तो अच्छा पहन लिया उसके साथ क्या इयररिंग्स या फिर क्या jewellery mix n match करूं, तो ये आपके लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल होगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो नंबर 1 और सबसे क्लासी सबसे इजी तरीका है, आपने जिस कलर का ड्रेस पहना है उसी कलर का इयररिंग्स और उसी कलर का चूड़ी पहने। ये सबसे अच्छा तरीका है उनके लिए जिनको नहीं समझ में आता या फिर जो बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट करना नहीं चाहते हैं अपने ऊपर या फिर जिनको समझ में ही नहीं आता है, तो आप ये ट्रिक फॉलो करो, ये सबसे बेस्ट होता है। नहीं तो आप क्या कर सकते हो, आपने जो ड्रेस पहना है उससे या तो फिर 1 से 2 शेड डार्क कलर में आप इयररिंग्स ले लो या फिर 1 से 2 शेड लाइट कलर में इयररिंग्स और bangles ले लो। ये भी बहुत ही अच्छा तरीका है और बहुत अच्छा भी जाता है, आपको ओवरऑल एक स्मार्ट लुक देता है। तो आप ऐसे कर सकती हैं, जैसे कि मैंने देखिए अभी मैंने पिस्ता ग्रीन कलर का सूट पहना है, उसके साथ डार्क ग्रीन कलर का, एकदम डार्क बॉटल ग्रीन कलर का इयररिंग्स पहना है। तो आप इस टाइप से mix n match कर सकती हैं अपने ड्रेस के। एक तो हो गया आप सेम कलर की ले लो, नहीं तो आप अपने ड्रेस से 1-2 शेड डार्क या फिर 1-2 शेड लाइट। तो नंबर 2 है, आप अपने जो ड्रेस है उसको बॉर्डर को फॉलो करें। बॉर्डर में जो कलर है उसमें से कोई एक कलर पिक कर ले। ये भी सबसे इजी तरीका है अब आपको अपनी ज्वेलरी और bangles mix n match करने का। आप bangles में आप या फिर प्लेन चूड़ियाँ डाल लो या फिर बीच में कड़े या फिर सेंटर में, तो इस टाइप से आप bangles को आप वेरिएशन दे सकती हैं। नंबर 3 है, आपने जो ड्रेस पहना है उसमें जो सबसे कम कलर है आप उसको पिक करिए, ये बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट लुक देता है। जो सबसे कम कलर है उसको चुनिए और आप सेम कलर की इयररिंग्स और सेम कलर की bangles पहने, ये सबसे अच्छा लुक देता है। नंबर 4 पे है, आप ओवरसाइज earing पहने। आजकल ओवरसाइज earing बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है और पर्सनली मेरा फेवरेट भी है। आप कोई भी ड्रेस पहनो उस पर ओवरसाइज earing पहन लो, उसके साथ आपको bangles, नेकलेस किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आपका ओवरसाइज earing एक कंप्लीट लुक दे देता है। आप इस पिक में देख सकते हैं मैंने सिल्क की साड़ी के साथ एक ओवरसाइज ऑक्सीडाइज ओवरसाइज earing पहना है और साथ में ही मैंने बंगालियों का ट्रेडिशनल शाखा पोला और प्लेन रेड चूड़ी पहना है, बिल्कुल ऑपोजिट। तो आप इस टाइप से अपना एक लुक क्रिएट कर सकती हैं अगर आपको अपने ऊपर एक्सपेरिमेंट करना अच्छा लगता है या फिर कुछ डिफरेंट, मतलब कुछ मिलता जुलता नहीं, बिल्कुल अलग, तो आप इस टाइप से कर सकती हैं। अभी तो ट्रेंड में भी है।
आप ओवरसाइज earing पहनो और बिल्कुल अलग चूड़ी या फिर bangles पहन लो, बहुत ही अच्छा जाता है। नंबर 5 पे है, ये सबसे जो कम पैसा जो लगाना चाहती हैं अपने इयररिंग्स पे, अपने bangles पे, या फिर जिनको बहुत ज़्यादा नहीं रखना पसंद होता है तो उनके लिए बेस्ट है। आप गोल्डन कलर की चूड़ी या फिर गोल्डन कलर का इयररिंग्स ले लो, ये ना सभी ड्रेस पे जाता है। आप कोई भी इंडियन ड्रेस पहनो उसमें कुछ ना कुछ गोल्डन एलिमेंट रहता ही है, तो वो एकदम ठीक मैच हो जाता है। आप या तो गोल्डन कलर में ले सकती हैं, या फिर जो परफेक्ट जो एक गोल्डन मटेरियल में जो इयररिंग्स और चोकर आता है आप वैसा ले लो, वो बहुत ही मस्त लगता है। आप अनारकली पहनो, साड़ी पहनो, गाउन पहनो उस टाइप की, और बहुत ज़्यादा वो प्राइस भी नहीं होता। आप एक ख़रीद लो बस, आपका छुट्टी है, आपको और किसी ज्वेलरी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही ज़्यादा ट्रेडिशनल लुक देता है। पूरे होल गेटअप को ये जो गोल्ड में जो ज्वेलरी होता है वो चेंज कर दे। उसके बाद नंबर 6 पे है, आप मल्टी कलर की ले सकती हैं। जैसे कि आप अभी बहुत ही ट्रेंड में हैं, आप बॉटल ग्रीन में ले, मिंट ग्रीन में ले, या फिर आप मरून में लें, मल्टी कलर में लें, आप इस टाइप की ज्वेलरी ले सकती हैं जो हर एक ड्रेस पे जाता है। और bangles पे भी सेम बात अप्लाई होता है। ये आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। आप किसी भी कलर के ड्रेस पहनो, उस पर bottle green, mint green, maroon या फिर डार्क पिंक पहनो, बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट लुक देता है। जो आपका ओवरऑल लुक है वो पूरा निखर के आता है। तो आप इस टाइप की ट्राई कर सकती हैं। और एक बात, आप जब भी ज्वेलरी पहनो तो थोड़ा सा अपने लुक में वेरिएशन लाओ, यानी कि कभी कभी ओवरसाइज ज्वेलरी पहनो तो bangles वगैरह कुछ मत पहनो, कभी bangles पहनो तो ज्वेलरी मत, इयररिंग्स मत पहनो। तो इस टाइप से आप अपने लुक में वेरिएशन लाओ। कभी आप इयररिंग्स पहनो तो नेकलेस मत पहनो, अगर नेकलेस पहनो तो कभी इयररिंग्स मत पहनो। इस टाइप से अपने लुक में वेरिएशन लाओ तो आपको देखने वालों को भी अच्छा लगेगा और आपको भी अच्छा लगेगा।
नंबर 7 और आखिरी है, अगर आप इंडो वेस्टर्न या फिर एथनिक वेयर पहनती है तो उस पर आप कैसे ज्वेलरी और अपने bangles को मिक्स एंड मैच करें। I know मैंने बोला था कि 5 या 6, लेकिन जब मैं वीडियो एडिटिंग करने बैठी तो मुझे याद आया कि मैंने कुछ भी इंडो वेस्टर्न या फिर एथनिक वेयर के बारे में बोला ही नहीं, आप उसमें किस टाइप की ज्वेलरी पहने। तो फिर मैं इस क्लिप को ऐड कर रही हूँ। तो सबसे सेफ और सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है एथनिक और इंडो वेस्टर्न ड्रेस के लिए कि आप जंक ज्वेलरी के साथ जाइए। आप जंक ज्वेलरी में चोकर पहन सकती है, बड़े बड़े झुमके पहन सकती है या फिर हुप इयररिंग्स पहन सकती हैं। परफेक्ट है एथनिक और इंडो वेस्टर्न ड्रेस के लिए। तो आप इस टाइप से कुछ अगर आप ऑक्सीडाइज में पहनिए, जो कलर जो थोड़ा सा मैट होता है वो यूज़ करिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और हर एक ड्रेस पे जाता है।
तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें।